नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सम्राट सौरभ और आप देख रहे हैं Knowledge Chief. दोस्तों, आपको पता होगा ही कि NCERT का क्लास सिक्स का साइंस आपका चल रहा है। आपका दो चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। आज साइंस का तीसरा चैप्टर है। तीसरा चैप्टर का नाम है पादपों का पृथक्करण। पादपों का पृथक्करण। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि अगला जब क्लास आए आपको सबसे पहले पहुंचे। तो देखिए, आपका क्लास सिक्स का विज्ञान का तीसरा चैप्टर है पादपों का पृथक्करण। देखिए, मिश्रण दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक उनके मिलने से बनता है जिसको मिश्रण कहते हैं। देखिए, हवा भी एक मिश्रण है। हवा जो है एक मिश्रण है, इसमें कई गैस मिले हुए होते हैं। देखिए, जैसे ऑक्सीजन हुआ, नाइट्रोजन हुआ, हाइड्रोजन आदि इसमें मिले हुए रहते हैं। वायु का ये मिश्रण गैस है। अब देखिए पृथक्करण की विधियां। हस्तचयन। हस्तचयन में क्या होता है कि किसी मिश्रित से हानिकारक तथा अनुपयोगी पदार्थ को हाथ से चुनकर अलग करना हस्तचयन पृथक्करण कहलाता है। हाथ से चुनकर किसी भी अपशिष्ट पदार्थ को अलग करना उसको हस्तचयन विधि कहते हैं। जैसे देखिए, गेहूं, चावल या दाल से पत्थर एवं भूसे को पृथक करना। देखिए इस चित्र के माध्यम से यहाँ पर अनाज से पत्थर के टुकड़े को ये व्यक्ति कैसे अलग कर रहा है, इसी को कहते हैं हस्तचयन। अब देखिए थ्रेसिंग। थ्रेसिंग क्या है? सूखे पौधों की डंटियों से अनाज को पृथक करने को थ्रेसिंग कहते हैं। जब फसल सूख जाता है तो उसके डंटियों से अलग किया जाता है, जिसको हम थ्रेसिंग कहते हैं। जैसे देखिए, डंटियों को पीटकर, अक्सर आप लोग धान को देखे होंगे, जैसे पीटकर उसको उसके डंटियों से धान को अलग किया जाता है। फिर बैलों की सहायता से या मशीन का उपयोग करके अनाज को अलग किया जाता है, जिसको थ्रेसिंग कहते हैं। अब इनके भी चित्र के माध्यम से आप समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, ये व्यक्ति कैसे धान को उसके डंटियों से अलग करने के लिए पीट रहा है, इसको थ्रेसिंग कहते हैं। चलिए आगे देखिए, निष्पावन। पवन अथवा वायु के झोंकों द्वारा किसी मिश्रण के अवयव को पृथक करने की विधि को निष्पावन कहते हैं। जैसे किसान भूसे के अनाज को इसी विधि से अलग करते हैं।
अब देखिए यहाँ पर इस चित्र को, ये महिला क्या कर रही है, इधर से हवा आ रहा है, हवा की दिशा में अनाज को ऊपर ले जाकर सूप में भूसे को नीचे गिरा रही है, धान सहित भूसे को नीचे गिरा रही है। इसमें क्या हो रहा है कि एक अनाज नीचे आकर गिर रहा है और भूसा जो है दूर जाकर गिर रहा है, जिससे कि अनाज साफ निकल जाता है और जो भूसा है उससे अलग हो जाता है। इसको कहते हैं निष्पावन विधि। अब देखिए चालन विधि क्या है। चालन, चालन द्वारा आटे से अशुद्धियों को पृथक करना चालन कहलाता है। जैसे आटा से अशुद्धियों को या रेत से कंकड़ और पत्थर को पृथक करना। आप लोग देखे होंगे अक्सर जब घर में आटा को चाला जाता है तो उसको ही चालन विधि कहते हैं। इससे देखिए चालन में लेकर आटा को रखा जाता है और उसके बाद चाला जाता है, जिससे कि आटा जो है दूसरे बर्तन में चला जाता है और जो है अपशिष्ट पदार्थ वो जो है चालन में ही रह जाता है। इसको चालन विधि कहते हैं। यहाँ देखिए घर बनाने समय बालू को उसके कंकड़ को अलग करने के लिए, बालू से कंकड़ को अलग करने के लिए इस प्रकार से चालन विधि का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए अवसादन। अवसादन क्या है? किसी तरल मिश्रण से भारी ठोस पदार्थ को नीचे बैठने की प्रक्रिया को अवसादन कहते हैं। जैसे जल की तली पर भारी कण नीचे बैठ जाते हैं। देखिए इस चित्र में क्या दिखाया गया है, यहाँ पर मिट्टी और जल का मिश्रण है, जबकि यहाँ पर मिट्टी देखिए यहाँ पर नीचे बैठ गया है। इसी प्रकार कुछ देर छोड़ने के बाद तली पर मट्टी बैठ जाती है या कोई भी भारी पदार्थ पानी में बैठ जाता है और पानी ऊपर चल जाता है। इसी को ही अवसादन विधि कहते हैं। अब देखिए निस्तारण। निस्तारण क्या है? रेत और जल के मिश्रण में रेत के भारी कण तली में बैठ जाते हैं। आपने यहाँ पर देखा ही होगा, यहाँ देखिए तली में बैठ गया है, तली में यहाँ देखिए बैठ गया है। इसी प्रकार जब बैठ जाना और इस विधि द्वारा जल को पृथक करना, जब जल ऊपर चल जाता है तो उस जल को बाहर निकाल दिया जाता है। देखिए जस्ट ऐसे ही देखिए यहाँ जल के महीन कण को अलग करना। यहाँ पर देखिए तली पर मिट्टी बैठा हुआ है और जल जब ऊपर था तो उसको अलग ग्लास में कर लिया गया। इसी को निस्तारण विधि कहते हैं। अब आ, आगे देखिए, मिश्रण पदार्थ को ठोस या द्रव्य को अलग करने की विधि को निस्यंदन कहते हैं। जैसे रेतीले जल से स्वच्छ जल को प्राप्त करना। देखिए जैसे जल को यहाँ छाना जा रहा है, इसी प्रकार छान कर शुद्ध जल प्राप्त कर लिया जाता है, जिसको निस्यंदन विधि कहते हैं। अब देखिए वाष्पन। वाष्पन क्या है? जल को उसके वाष्प में परिवर्तन करने की प्रक्रिया को वाष्पन कहते हैं। जल का जो वाष्पन होता है, चाहे वो गर्म करने से हो या सूर्य के प्रकाश से हो, जिसको हम वाष्पन कहेंगे। देखिए यहाँ चित्र के माध्यम से भी समझाया गया है। एक स्टोव है जिसमें कि जल को चढ़ाया गया है और ये क्या होता है कि कुछ देर बाद जल गर्म होने के बाद ये वाष्पन विधि द्वारा वाष्प हो जाता है। चलिए आगे देखें। जैसे में क्या है कि सूर्य के प्रकाश से जल में गर्म होकर वाष्पन विधि द्वारा धीरे धीरे वाष्प में बदल जा बदल जाते हैं। अब देखिए नमक। नमक क्या है, ये नमक कैसे बनता है? नमक जो है सूर्य के प्रकाश से जल गर्म होकर वाष्पन द्वारा धीरे धीरे वाष्प में बदलने लगता है। कुछ समय बाद जल वाष्पित हो जाता है तथा ठोस लवण नीचे बच जाते हैं, जिसमें लवणों को मिश्रण से शोधन करके साधारण नमक प्राप्त कर लिया जाता है। जैसे यहाँ देखिए क्या होता है कि समुद्र के किनारे एक गड्ढा बनाया जाता है जिसमें जल को भरा जाता है और ये क्या होता है कि वाष्पन के द्वारा गड्ढों से जल सूख जाता है और जो गड्ढा में बचता है वो बचता है नमक, और इसको फिर शुद्ध कर लिया जाता है और जिसको हम साधारण नमक कहते हैं, जो हम खाने के उपयोग में लाते हैं। देखिए अब संतृप्त विलयन। संतृप्त विलयन क्या है? जिस विलयन में कोई पदार्थ और अधिक ना घुल सके वह उस पदार्थ का संतृप्त विलयन होता है। देखिए क्या होता है कि जब किसी विलयन में किसी घोल को घोला जाता है, जब उसमें अत्यधिक हो जाता है, अत्यधिक मात्रा में विलयन हो जाता है, तो क्या होता है कि वो नहीं घुलता है, जिसको हम संतृप्त विलयन कहते हैं। अब विलय क्या है, देखिए विलय क्या होता है, कुछ पदार्थ जो जल में घुल जाते हैं उसको विलय कहते हैं। जैसे पानी और नमक का घोल, इसमें क्या होता है कि पानी और नमक आपस में घुल जाते हैं। अब देखिए किसी भी पदार्थ के विलयन को गर्म करने पर उसमें अधिक पदार्थ घोला जा सकता है। देखिए पदार्थ को गर्म करने पर उसका घोलन का जो शक्ति है वो बढ़ जाता है, उसमें अधिक वस्तुओं को, अधिक विलयन को घोला जा सकता है, पदार्थों को घोला जा सकता है।
चलिए आपका तीसरा चैप्टर भी आज कंप्लीट हो गया। और हाँ, जो जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो कैसा लगा आप लोग वीडियो कमेंट करके बताएं। ठीक है, अगला चैप्टर भी आपका जल्द आ जाएगा। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। धन्यवाद।